एक महामारी जो दुनिया को तबाह करने की धमकी दे रही है, क्या इससे दुनिया लड़ पाएगी कि मानव सभ्यता का विनाश हो जाएगा, या फिर इसे वैश्विक स्तर पर ही निपटा जा सकता है? तो आइए जानते हैं। नया कोरोना वायरस सबसे पहले चीनी शहर वुहान में सामने आया, लेकिन उससे लड़ने की कोशिश पूरी दुनिया में हो रही है। दुनिया भर के रिसर्चर इस पर काबू पाने में लगे हैं। दिसंबर माह के अंतिम में चीन के वैज्ञानिकों की एक टीम ने कोरोना वायरस का जेनेटिक कोड प्रकाशित किया, जिससे दुनिया भर के वैज्ञानिकों को इस पर काम शुरू करने में मदद मिली। हम आपको बता दें कि हांगकांग यूनिवर्सिटी में पैथोलॉजिस्ट ने मानव टिश्यू में नोवेल कोरोना वायरस पैदा किया है ताकि उसके बारे में जानकारी हासिल की जा सके। उनके मुताबिक जो मूल बात लोग इस वायरस के बारे में जानना चाहते हैं वो ये है कि श्वास की नली या फिर शरीर में वो जगह है जहां वायरस पड़ता है, और दूसरे ये कि शरीर को किस तरह का नुकसान पहुंचाता है, और ये भी कि शरीर वायरस से हुए नुकसान पर क्या प्रतिक्रिया करता है। किसी भी वायरस के खिलाफ संघर्ष में अंतिम उद्देश्य होता है टीके का पता लगाना। दुनिया भर में कई टीमें उस जादुई गोली की खोज में लगी है जो लोगों को वायरस से सुरक्षित कर सके। बेल्जियम में लोवेन यूनिवर्सिटी ऐसी ही कोशिशों में लगी है। दोस्तों, सामान्य तौर पर टीके के विकास में 10 से 15 साल लगते हैं, फिर यह टीका बाजार में आता है। लेकिन इस समय सारा वैज्ञानिक समुदाय जल्द से जल्द उस उद्देश्य तक पहुंचने में लगा है ताकि आपातकाल में मदद हो सके। हम आपको बता दें कि बेल्जियम की टीम का रिसर्च आंशिक रूप से रोबोटिक लैब में होता है, जो शोधकर्ताओं को खतरनाक रोगाणुओं से दूर रखता है। उन्हें उम्मीद है कि वे कुछ हफ्तों में पहले टीके का परीक्षण चूहों पर कर पाएंगे, परंतु इसमें कई तरह के परीक्षण करने होते हैं, जैसे कि चूहों से लेकर इंसान के इस्तेमाल तक का परीक्षण करना होता है। यह लंबी प्रक्रिया होती है क्योंकि इसमें कई तरह के टेस्ट करने होते हैं। जानवरों पर सुरक्षा टेस्ट, पॉलिटिकल कंट्रोल और फिर इंसानी वॉलंटियर्स के साथ टेस्ट, एंटीबॉडी डालने का टेस्ट इत्यादि। वैज्ञानिकों के इस अथक प्रयास के बावजूद भी कोविड-19 का एक सफल टीका अगले साल गर्मियों से पहले इस्तेमाल के लिए तैयार नहीं हो पाएगा। इस बात पर रिसर्च किया जा रहा है कि वायरस के प्रसार को कम से कम कैसे रखा जाए। जर्मनी की राजधानी बर्लिन में भौतिक वैज्ञानिक निर्क ब्रुकमैन और उनके साथ ही वैश्विक जोखिम आकलन के एक मॉडल पर काम कर रहे हैं, जिसमें वह हवाई डाटा का विश्लेषण करके पता लगाते हैं कि वायरस के विभिन्न देशों में फैलने का कितना खतरा है।
उनकी एक रिपोर्ट। हम सलाहकारी है, एहतियात से काम करते हैं और सिर्फ जर्मनी ही नहीं बल्कि दूसरे देशों में भी संक्रामक बीमारियों के प्रसार का मॉडल बनाना बहुत अहम हो गया है। मेरा अनुभव यह है कि रिसर्च के इस इलाके में दुनिया की सभी टीमें एक दूसरे से निकट रूप से जुड़ी है। हम अपनी सभी जानकारियां एक दूसरे के साथ बांटते हैं। ईबोला संकट या H1N1 महामारी के समय ऐसी हालत नहीं थी। यह सचमुच नया विकास है। दोस्तों, नए कोरोना वायरस खिलाफ संघर्ष जारी रहेगा। WHO की एडवाइजरी के मुताबिक रोजमर्रा के जीवन में अगर हम छोटे छोटे काम करते हैं तो संक्रमण का खतरा काफी कम हो जाएगा। तो आइए आपातकालीन की इस घड़ी में Gyan सुबह के साथ जुड़कर इसका पालन करें। आप जिससे भी मिलें या फिर अपने आसपास के लोगों से कम से कम 3 फीट की दूरी बनाएं, खासकर उन लोगों से जिन्हें खांसी या जुकाम है। दिन में कई बार साबुन और पानी से कम से कम 20 सेकंड तक हाथों को धोएं। बैक्टीरिया को मारने वाले स्ट्रॉन्ग सैनिटाइजर का भी उपयोग कर सकते हैं। छींकते या खांसते वक्त टिश्यू का इस्तेमाल जरूर करें। मुंह या नाक और आंखों को बार बार न छुएं। अगर आपको खांसी, जुकाम या फिर बुखार है तो फौरन डॉक्टर को दिखाएं। इसमें देर बिल्कुल न करें। साथ ही कोशिश करें कि किसी से ना मिले और घर पर ही रहें। दोस्तों, Gyan सुबह के इस वीडियो को लाइक व सब्सक्राइब जरूर करें।